ये नए मेथड्स लोग एक्सेप्ट करते हैं। डॉक्टर क्षितिज, आपको क्या लगता है कि ये जो स्टिग्मा था, ये बात करने में जो जैसे कि इन्होंने बताया, नीतीश जी ने अभी बताया कि लोग झिझक रहे थे, एटलीस्ट अभी वो थोड़ा चेंजेस आ रहे हैं,
थोड़ा इम्प्रूवमेंट हुआ है, बट मेरा ये मानना है कि अभी भी ये एक बहुत बड़ा सोशल स्टिग्मा है। लोग अभी भी ओपनली डिस्कस नहीं करते हैं। कोई हार्ट का ऑपरेशन करा के आएगा तो फ्रीली बोलता है कि मेरे को हार्ट अटैक हो गया था और उस डॉक्टर से मैंने इलाज कराया, जाओ तुम भी जाओ। बट infertility treatment करा के कोई डिस्क्लोज नहीं करना चाहता है कि मेरे में निसंतानता थी और मैंने उस जगह से या उस डॉक्टर से इलाज कराया और मेरे इससे बच्चा बच्ची हो गया है, जाओ तुम भी जाओ, तुमको भी ये प्रॉब्लम है, तुम्हारा भी सोल्यूशन हो जाएगा।
राइट right. और ज़्यादातर ऐसा होता है डॉक्टर अजय कि गांव में ये चीज़ और भी ज़्यादा झिझक के बात की जाती है, लेकिन शहरों में लोग ज़्यादा बात कर पाते हैं इसके बारे में।
रेदर मैंने तो देखा है, इवन हमारे यहाँ जो केस होते हैं, अगर उससे किसी ने मरीज ने पूछा कि कहाँ से करा के आए, तो वो किसी मंदिर का नाम ले लेंगे कि मैं वहाँ गया था मैं और मेरे को सफलता मिल गई। तो ये जो झिझक है इसको हमको दूर करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि ओपन फोरम में डिस्कशन हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को निसंतानता के बारे में, उसके कारणों के, उसके इलाज के बारे में बताया जाए, तो मैं सोचता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे लाभान्वित होंगे और ये जो झिझक समाज में है ये भी थोड़ी दूर हो जाएगी।
राइट right. और जैसे कि आपने अभी बताया कि लोग नॉर्मली कहते हैं कि हम मंदिर में गए थे, तो नॉर्मली गांव में डॉक्टर नीतीश आपको नहीं लगता है कि नॉर्मली गांव में भी लोग पहले से ही ये सोचते हैं कि ये तो भगवान की देन है, अगर हमारे नसीब में होगा तो हो ही जाएगा, तो डॉक्टर के पास जाने से पहले ही काफ़ी वक्त गुजर जाता है, तो ये भी can be a problem, right?
अ, ये बेसिकली प्रॉब्लम आती है गांव में कि लोग सोचते हैं कि ये तो खुदा की देन है या भगवान की देन है, तो ये तो हम रुकेंगे और करेंगे तो ऑटोमेटिकली हमको मिल जाएगी। पर ऐसा बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं है। ये एक प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम का सॉल्यूशन साइंस ही है। काफ़ी लोग अपना कीमती समय इस चीज़ों में बर्बाद करते हैं, नीम हकीमों के पास जाके या ऐसी चीज़ें करते हैं जो नहीं करनी चाहिए, जादू टोना हो गया जैसे। और एक जो फर्टिलिटी पीरियड होता है या जो सबसे अच्छा पीरियड होता है जब लेडी कंसीव कर सकती है, वो पीरियड वो गंवा देते हैं और फिर किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो उनका चांसेस होने का थोड़ा मिनिमाइज हो जाता है।
और भी कम।